Rajmantra मंथ में ब्रेक के बाद आपका बहुत बहुत स्वागत है। ब्रेक के पहले हम लोग बात कर रहे थे राज्य के बारे में। पंडित जी एक बात बताइए, बीजेपी और शिवसेना में काफी तनाव है एट प्रेजेंट और पिछले कई दिनों से ये तनाव कायम है। क्या लगता है आने वाले समय में ये तनाव कायम रहेगा या मामला सुलझता हुआ नजर आएगा?
देखिए, ऐसा है कि जब हम उद्धव ठाकरे की बात करते हैं और उनकी कुंडली का अध्ययन करते हैं तो उनके ऊपर इस वक्त राहु की महादशा चल रही है, सिंह राशि है उनकी, और बहुत सालों से मैं उनकी कुंडली का अध्ययन करते आया हूँ।
हम्म। हम्म।
राहु की महादशा जब नौ साल पूरे हो जाते हैं तो नौ साल के बाद वो सकारात्मक रिजल्ट देने लग जाती है। आपने देखा होगा कि नौ साल जब नहीं हुए थे पूरे तो बाला साहब उनको छोड़कर चले गए, कहीं ना कहीं वो खुद बहुत बीमार हो गए, उनको हृदय रोग हुआ।
हाँ।
उसके बाद में आप देखेंगे कि जब नौ साल राहु के पूरे हो गए, वो पूरे होने के इमीडिएटली बाद वो वापस अपनी सत्ता पे काबिज हो गए।
हम्म।
आज भारतीय जनता पार्टी के सहभागी हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ कदम से कदम मिलाकर, चाहे गुस्से में है चाहे क्रोध में है, पर भारत आज के दिन वो पावर में है, आज के दिन उनकी पावर आपने देखी हुई है। वो दूसरी तरफ हम जब भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी की जब हम कुंडली का अध्ययन करते हैं तो वृश्चिक राशि के ऊपर, वृश्चिक रा, ये बात बहुत ध्यान से हमारे दर्शकों को सुन लेनी पड़ेगी और जान लेनी पड़ेगी, और विशेषतर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को अपने दिमाग में, अपने दिल पर समझकर चलनी पड़ेगी कि वृश्चिक राशि के ऊपर मित्रों इस वक्त साढ़े सती चल रही है।
हम्म।
आपके सर्व मुखिया, देश के मुखिया, पार्टी के मुखिया नरेंद्र मोदी की कुंडली जो है वो वृश्चिक राशि है। मंगल की राशि में जब जब शनि ने प्रवेश किया है तब तक कहीं ना कहीं आपका मन भटका है, आपका मन भ्रमित हुआ है, आपको कहीं ना कहीं संक्रमण हुआ है। भूमि पुत्र मंगल है। आपको याद होगा कुछ चैनलों के माध्यम से हमने भूकंप की प्रेडिक्शन भी की थी, क्योंकि मंगल की बात करें तो धरणी गर्भ संबुत्तम विद्युत कांति संप्रभम कुमारम शक्ति हस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम।
हम्म।
तो मंगल देवता जो है वो भूमि के पुत्र हैं, राजनीति उन राजनीति के देवता शनि जो है उसके इस वक्त गोचर में बैठे हुए हैं, जिसके कारण भारतीय जनता पार्टी को बिल्कुल भी अभिमान नहीं करना चाहिए। मैं एक गुरु की भांति, एक मार्गदर्शक की भांति भारतीय जनता पार्टी से ये आह्वान करता हूं, एक निवेदन करता हूं कि उनको किसी भी तरह का अभिमान, ईगो दूर करके अपनी पार्टी के संगठन के लिए, राष्ट्र की सेवा के लिए, देश की उन्नति के लिए आगे बढ़ना चाहिए। अपने सहयोगियों को कतई नाराज नहीं करें। आज तक आपने देखा होगा कि एक समय था जब गोपीनाथ मुंडे और प्रमोद महाजन ने भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में आरंभ की तो चार या तीन सीटें मिली थी इनको, और धीरे धीरे इनके ऊपर भगवान की कृपा हुई।
हम्म।
भगवान की कृपा होते होते ये पार्टी भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी बनी। इनका डिप्टी चीफ मिनिस्टर होता था और शिवसेना का चीफ मिनिस्टर होता था। यानी अगर 95-96 की अगर हम बात करें तो जोशी सर चीफ मिनिस्टर थे और Gopinath Munde deputy chief minister थे। इसी तरह का वातावरण बनते आ रहा था। मगर इस इलेक्शन में 2014 के इलेक्शन में बेटा आपने देखा होगा और हमारे दर्शकों को भी ये बात पता है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ने कुछ ऐसे सवाल, कुछ ऐसे प्रश्न चिन्ह खड़े कर दिए शिवसेना के सामने कि इन दोनों को अलग अलग इलेक्शन लड़ने पड़े, अलग अलग खड़े हो गए। जो भाई एक प्लेट में ले बैठकर खाते थे उनकी प्लेटें अलग हो गई, उनके खाने के स्टाइल अलग हो गए। मगर अभी भी वो वातावरण बदला नहीं है। ये चेंज जो है भारतीय जनता पार्टी को करनी पड़ेगी और ये चेंज उद्धव ठाकरे साहब जो हैं वो बार बार बोलने के बावजूद भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता जो हैं वो अपना रुख जो है वो नरम नहीं करते। मगर यहाँ पर मैं बार बार Jai Maharashtra वाहिनी के ऊपर ये बोलूँगा कि वृश्चिक राशि के ऊपर शनि है, मंगल मन का, मंगल मस्तिष्क का कारक है, न्यूरो सिस्टम को कंट्रोल करता है ज्योतिष शास्त्र में मंगल। इसलिए अभिमान को त्याग कर अपनी सहयोगी पार्टी शिवसेना के साथ में अगर चलेंगे तो डेफिनेटली आगे आने वाले दिनों में ये खुशहाली 2019 के बाद भी कायम रह सकती है। क्योंकि कहीं ना कहीं आपने देखा होगा कि अभिमान का कितना बड़ा रिजल्ट इनको दिल्ली में चुकाना पड़ा।
हम्म।
राजकमल, आपको याद होगा दिल्ली में अरविंद केजरीवाल ने भारतीय जनता पार्टी का, कांग्रेस का सुपड़ा साफ कर दिया। कहीं ना कहीं अभिमान के ऊपर एक प्रहार था, एक आघात था। यहां पर मैं वापस ये कहूंगा कि शनि वृश्चिक राशि में, मैं शनिवार को शो इसलिए करता हूं कि शनि दंड देता है। आपके अभिमान के लिए वो डंडा लेकर एक थानेदार की तरह खड़ा होता है <laughs> कि तुम अभिमान करो मैं तुम्हें डंडे मारूंगा।
हम्म।
इसलिए यहां पर एक बात तय है कि भारतीय जनता पार्टी को नरम होना पड़ेगा, नहीं तो इनका ग्राफ अगले आने वाले दिनों में और गिरेगा। ठीक है, आज आप राज गद्दी पर बैठे हुए हो, कहीं ना कहीं आपकी सहयोगी पार्टी जो है उसका भी एक स्वाभिमान है, अभिमान है। और महाराष्ट्र में मराठी मानस मानुस के लिए मुद्दा उठाने वाले बाला साहब ठाकरे बेशक नहीं रहे, उनकी पार्टी और उनके नेताओं को, उनके सेना के लोगों को उनके नाम के ऊपर अभिमान है। और बाला साहब तो हमेशा बोलते थे कि रड़ेचा नहीं लड़ाईचा है आपल्याला, तो और आज भी वो लड़ने के लिए ये तैयार हैं। मैं ना तो भारतीय जनता पार्टी का समर्थन कर रहा हूँ, ना मैं बीजेपी का समर्थन कर रहा हूँ। मैं दोनों को ये बोलना चाहता हूँ कि आप हिंदुत्व के मुद्दे पर इलेक्शन लड़ते हो, हिंदुत्व के मुद्दे पर राज करते हो, हिंदुत्व के मुद्दे पर लोगों को बहलाते हो, फुसलाते हो, कुछ भी कह लो आप, आप सत्ता पे आते हो, उसके बाद आप अपने अपने रास्ते अलग करते हो, फिर इकट्ठे होकर स्वार्थ की भांति, स्वार्थ के लिए राजनीति में प्रवेश करते हो। ऐसा मत करें अपनी सहयोगी पार्टियों को। यहाँ पर एक बहुत बड़ी बात यह कहता हूं मैं, आगे आने वाले दिनों में इनका समावेश और दुफाड़ होगा और बढ़ेगा, इकट्ठे होते हुए दिखाई नहीं देते। मुझे तो यहाँ तक ये लग रहा है, आगे हम और शोज में इसके विषय पे बात करेंगे कि कहीं बीएमसी के इलेक्शन में भी ये दोनों लड़ते रह जाएंगे, अपने अपने कैंडिडेट खड़ेंगे, आप पार्टी कांग्रेस और एनसीपी इनके आगे निकल जाएगी। इतनी दिनों से, इतने सालों से बाला साहब की बनाई हुई बीएमसी की सत्ता कहीं इनकी आपस की लड़ाई में इनके हाथ से ना चली जाए, इसलिए बैठकर, समझकर, नम्रता के साथ, ईमानदारी के साथ, ज्ञान के साथ इन दोनों पार्टियों को आगे बढ़ना चाहिए। ये राष्ट्र के लिए अच्छा काम करने वाली दोनों पार्टियां हैं। राष्ट्र की सेवा करने के लिए मोदी जी तत्पर हैं, महाराष्ट्र की सेवा करने के लिए देवेंद्र फडणवीस फडणवीस और उद्धव बाला साहब ठाकरे तत्पर हैं, तो फिर क्यों ना सेवा की जाए। इस इन ग्रहों का यही आदेश है, नौ ग्रहों का और सत्ताईस नक्षत्रों का, कि आप एक जगह बैठकर सोच समझ के आगे चलें तो डेफिनेटली जनता आपके साथ है, राष्ट्र आपके साथ है, महाराष्ट्र आपके साथ है।
ब्रेक का वक्त हो चला है पंडित जी, लेकिन ब्रेक पे जाते जाते एक मन में एक सवाल आया है कि उद्धव और राज ठाकरे क्या आने वाले समय में एक हो सकते हैं?
ये लंबा खींच जाएगा, क्योंकि दो, हाँ डेफिनेटली इसके बहुत अच्छे योग हैं, मगर उसका मैं डेफिनेटली आपको उत्तर दूंगा, मगर ब्रेक के बाद ही दूंगा, क्यों हाँ।
<laughs> शॉर्ट में बता दीजिए। ठीक है, चलिए एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, लौटते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए Jai Maharashtra.